दोस्तों आप देख सकते हैं BSNL live TV की जो एप्लीकेशन है वो लॉन्च हो चुकी है, जितने भी Android TV है तो आप देख सकते हैं ये एप्लीकेशन है। इसमें आपको जैसे जियो टीवी प्लस के अंदर आ, कुछ जो चैनल है वो फ्री देखने को मिलते हैं, सेम इसी तरीके से BSNL live TV application के अंदर भी आपको कुछ चैनल जो है फ्री देखने को मिलेंगे। बाकी जैसे कि मैं एग्जांपल के लिए दिखा देता हूँ, आप देख सकते हैं इस तरीके से आपको इसमें जो है चैनल देखने को मिलेंगे, जिसमें आपको कुछ ओटीटी एप्लीकेशन भी देखने को मिलेगी उनकी, और बाकी 600 प्लस जो live TV चैनल होंगे वो आपको देखने को मिलेंगे। तो बाकी आप इसको किस तरीके से अवेल कर सकते हैं, तो इस वीडियो में हम उस टॉपिक पर जो है बात करने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है balkrishan और हमारे चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों जैसा कि आपको मालूम है, जैसे जियो टीवी प्लस के अंदर हम कुछ लिमिटेड चैनल देख सकते थे, मान लेते हैं आपके पास जैसे जियो फाइबर प्लान है, उसी तरीके से जो है अब बीएसएनएल ने जो है अपनी एप्लीकेशन को लॉन्च कर दिया है। तो उसको मैं दिखा देता हूँ। तो आप जाएंगे उसके लिए गूगल प्ले स्टोर में। तो फिलहाल जितने भी Android TV है, तो Android TV के लिए उन्होंने अभी लॉन्च किया है। तो Fire TV Stick हो गया, एलजी हो गया या सैमसंग के टीवी हो गया, तो उनमें भी धीरे धीरे ये एप्लीकेशन जो है बाद में लॉन्च हो जाएगी। और यहाँ पर हम नॉर्मली सर्च करेंगे बीएसएनएल, ठीक है। जैसे ही हमने सर्च किया बीएसएनएल, आप देख सकते हैं यहाँ पर एक एप्लीकेशन शो कर रहा है स्टार्टिंग में, तो इस पर हम ओके प्रेस करेंगे। बाकी आप देख सकते हैं इस तरीके से एप्लीकेशन रहेगी। और इसके स्क्रीनशॉट की बात करें तो मैं ऑलरेडी आपको दिखा चुका था इंट्रो में। तो इस तरीके से जो है इसका एक तरह से आपको लेआउट देखने को मिलेगा, और जो कुछ एफ टी टी चैनल है वो आपको यहाँ पर फ्री देखने को मिलेंगे, ठीक है। अभी टेस्टिंग फेज में है, तो जैसे जैसे इस पर काम होगा फिर ये बाकी स्टेट में भी अवेलेबल हो जाएगी। तो बीएसएनएल ने ऑफिशियल जो है ट्विटर हैंडल में अपने डाला है, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हैं टीवी स्क्रीन में, ये बीएसएनएल इंडिया का जो है ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है, आप देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है, इन्होंने दो पोस्टें डाली हुई है, ठीक है। एक पोस्ट की बात करें, पहली पोस्ट तो सितंबर आठ में डाली है, ठीक है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं live TV testing started in Madhya Pradesh, ठीक है। तो अभी जो लाइव टेस्टिंग है वो सिर्फ मध्य प्रदेश के लिए है, तो बाकी धीरे धीरे जो है ये ऑल इंडिया में आ जाएगा। अभी ये जो प्लान है, जैसे हम जियो फाइबर यूज़ करते थे या एयरटेल फाइबर यूज़ करते थे, सेम इसी तरीके से बीएसएनएल का फाइबर सर्विस अवेलेबल है, जो कि बीएसएनएल एफटीटीएच के नाम से अवेलेबल है, ठीक है। तो जिस तरीके से जियो का हम फाइबर यूज़ करते हैं, इसी तरीके से बीएसएनएल का एक फाइबर प्लान रहेगा और साथ में आपको उसमें इंटरनेट भी मिलेगा। तो विदाउट इंटरनेट जो है आप इन चैनलों को देख सकते हैं। आप देख भी सकते हैं नीचे, the data utilize for BSNL live TV will be unlimited, और जो इसमें डाटा मिलेगा वो अनलिमिटेड रहेगा। और आपका जो एफ टी टी एच का प्लान रहेगा, जो भी उसमें डाटा लिमिट होगी, उसमें से वो किसी तरीके का डाटा जो है डिडक्ट नहीं करेंगे। बाकी आप देख सकते हैं इन्होंने कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया है, और यहाँ पर अगर आप इस साइड देखेंगे तो डाउनलोड the app, इन्होंने ऐप का लिंक भी दिया है, आप चाहो तो यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और जैसे ही आप बीएसएनएल फाइबर का प्लान ले लेते हैं, आप चाहो तो फिर बाद में इस एप्लीकेशन को जो है डाउनलोड भी कर सकते हैं। और अब ये ट्रायल पीरियड में है, ठीक है। तो धीरे धीरे वहाँ पे लॉन्च होगी, उसके बाद ऑल इंडिया में ये आएगी, ठीक है। उसके बाद आप देख सकते हैं सेकंड पोस्ट, और इस सेकंड पोस्ट की बात करें तो ये 10 सितंबर को इन्होंने डाली, BSNL live TV testing, आप देख सकते हैं। और ये आप यहाँ पर देख सकते हैं अनइंटरप्टेड live TV स्ट्रीमिंग आपको देखने मिलेगी, क्योंकि इसमें आपको डाटा का कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं है, आपको अनलिमिटेड डाटा मिल रहा है।
और free for B S N L F T T H user, मतलब जिनके पास B S N L fibre का प्लान रहेगा उनके लिए जो लाइव टीवी चैनल रहेंगे वो फ्री रहेंगे। बट अब ऐसा नहीं है कि वो जो B S N L fibre का प्लान है हाँ वो आपको फ्री में मिलेगा, ठीक है, उसका पैसा लगेगा, वो लगभग जियो के आसपास ही रहेगा या थोड़ा सा सस्ता हो सकता है। तो इस तरीके से जो है इन्होंने इस पे प्रॉपर जो है वर्क करना शुरू कर दिया है, इसलिए ट्विटर हैंडल में इन्होंने प्रॉपर तरीके से मेंशन भी किया है। तो बाकी इससे रिलेटेड डिटेल जब भी आएगी फ्यूचर में हम आपको बता देंगे। बाकी मुझे जो लगता है जैसे जियो फाइबर का जो प्लान है, ठीक है, फाइव डबल नाइन वाला यूज़ करते हैं हम अगर हम लाइव टीवी चैनल देखना चाहते हैं, और थ्री डबल नाइन वाले प्लान में जो है आपको कुछ लिमिटेड चैनल देखने को मिलते हैं जो कि फ्री रहते हैं। इसी तरीके से बी एस एन एल भी अपना फाइबर को जो है एक तरह से मार्केट कर रहा है, को इस चीज़ का आइडिया भी होगा। जैसे हम मान लेते हैं सिम यूज़ करते हैं अपने मोबाइल में, तो आपको पता है, या ब्रॉडबैंड यूज़ करते होंगे, जियो या एयरटेल के मुकाबले आपको पता है कि वो किस स्पीड के आता है, ठीक है। हमारे एरिया में तो बिल्कुल भी नहीं चलता, तो कहीं ना कहीं शायद हो सकता है कि ये जो फाइबर है वो भी थोड़ा बहुत उसमें दिक्कत आपको देखने को मिलेगी। और जो प्लान है वो ऐसा भी नहीं है आपको बिल्कुल फ्री में मिल रहा है ये, इसमें आपको पे करना पड़ेगा जो भी इनका प्लान रहेगा, और उस प्लान का नाम है B S N L F T T H. तो इस प्लान को आपको लेना पड़ेगा, और ये भी मुझे लग रहा है जियो के लगभग ही आसपास ही रहेगा, ऐसा नहीं है कि बहुत ही सस्ता मिलेगा, ठीक है, जियो प्लान के लगभग ही मिलेगा, जितना जियो का दे रहा है थोड़ा बहुत सस्ता हो सकता है। बाकी इनकी सर्विस होगी या जो सर्वर वगैरह रहेगा तो वो आप समझ ही सकते हैं कि किस लेवल का रहेगा, ठीक है, थोड़ा सा लो ही रहेगा नॉर्मली अगर प्राइवेट कंपनी की तुलना में बात करेंगे। बाकी इसमें अच्छी चीज़ ये हो सकती है क्योंकि अगर हम सस्ते में या फ्री में जो है लाइव टीवी चैनल देखना चाहते हैं तो वो शायद ये ज़्यादा दें, ठीक है, ऐसी मैं उम्मीद कर रहा हूँ, और थोड़ा सा प्राइस भी कम रखें तब थोड़ा सा कंपटीशन आएगा मार्केट में, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं इससे रिलेटेड जो है अपडेट देखने को मिले और सभी टीवी में ये अवेलेबल हो जाए। बाकी हमारा टेलीग्राम का भी चैनल है, आपको पता है, तो हम वहाँ पर एंड्रॉयड टीवी से रिलेटेड जो है टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करते रहते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं ऐसी किसी सिमिलर वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।